हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel tax and accounts में आपका स्वागत है। जी हाँ, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं G S T R nine A, G S T R nine दो हज़ार सत्रह अट्ठारह, दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस। अब फाइल नहीं करना है दो करोड़ टर्नओवर वाले व्यापारियों को। जी हाँ, ये थर्टी सेवेंथ जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई है जो कि प्रेस रिलीज आ चुकी है। ये यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि थर्टी सेवन जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में बताया गया है कि relaxation in filing of annual returns for MSME enterprises financial year 2017-18 and 18-19 में waiver of requirement of filing form GSTR nine A composition tax payer के लिए वेवर कर दिया गया है, उनको अब फाइल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी G S T R nine A. तथा बी नंबर क्लास में बताया गया है कि जी एस टी आर नाइन जो फाइल करना है उसको ऑप्शनल कर दिया गया है। दो करोड़ टर्नओवर तक के लिए व्यापारियों को जिनका टर्नओवर दो करोड़ रुपए तक है उनके लिए ऑप्शनल कर दिया गया है, वो चाहें तो फाइल करें और चाहे तो नहीं। यहाँ पे एकदम क्लियर कर दिया गया है कि nine A composition tax payers के लिए एनुअल रिटर्न फाइल नहीं करना है तथा नाइन को ऑप्शनल किया गया है दो करोड़ तक के लिए, आप भरें या ना भरें, लेकिन दो करोड़ से ऊपर वालों के लिए नाइन और नाइन सी भरना कंपलसरी रहेगा, मैंडेटरी रहेगा पहले की तरह। तथा एक पाँच नंबर कॉलम में बताया गया है न्यू रिटर्न से रिलेटेड, ये आप देख रहे हैं new return system now to be introduce from from April 2020। जो नया रिटर्न आपको then लगाना है वो अप्रैल 2020 से लगेगा तथा पोर्टल पे जो फाइल करना है 2020 अप्रैल से स्टार्ट किया जाएगा। तब तक के लिए आप इसको form three B, G S T R three B और form G S T R one sale का आपको मार्च 20 तक फाइल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मोटी-मोटी चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ तथा यहाँ पे रिफंड से रिलेटेड भी कुछ चेंजेज किए गए हैं जिन जिनके बारे में भी बताया गया है। यहाँ पे बताया गया है eligibility to file a refund application G S T R F T zero one A for a period and category under which a nil refund application has been already been filed. मतलब अगर आप अपना नील का रिफंड स्टेटस फाइल करना चाहते हैं वो भी आप फाइल कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और चेंज की गई है, ये इन प्रिंसिपल ऑफ डिसीजन यहाँ पे देख सकते हैं कि लिंक आधार विद रजिस्ट्रेशन, आधार का नंबर रजिस्ट्रेशन करना मैंडेटरी होगा, नहीं अगर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया जाएगा। अगली चीज़ यहाँ पे बताई गई है, in order to tackle the Menace of fake invoices and fraudulent refund. कुछ जगह फ्रॉडुलेंट रिफंड और फेक इनवॉइसेज हुई हैं। In principle decision to prescribe region restriction on passing of credit by risky tax payer including risky new tax payers. तो यहाँ पे जो नए टैक्स पेयर्स बन रहे हैं उनको रिस्की टैक्स पेयर्स मानते हुए इन पे रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाएंगे। तो ये जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में डिसाइड किया गया है कि आपको कंपोजिशन टैक्स पेयर को नहीं फाइल करना है एनुअल रिटर्न, तथा 2 करोड़ तक के लिए ऑप्शनल कर दिया गया है और 2 करोड़ तक के लिए, 2 करोड़ से ऊपर के लिए मैंडेटरी किया गया। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई, आई हो तो हमारे चैनल को Like एवं Subscribe जरूर करें। Thank you for the watching.